नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे जातीय, आवासीय और आय प्रमाण पत्र बनाने को लेकर बिहार सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट जो है वो सामने आया है। लोगों को अपना जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र बनवाने के लिए अंचल कार्यालय में दौड़ लगाना पड़ता है। वहाँ लंबी लंबी लाइनों में खड़ा होकर उसे जमा करना होता है। अगर कोई बहाली प्रक्रिया चल रही हो तो ऐसे में तो आम लोगों को और भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन अब इसके लिए बिहार सरकार ने सुलभ सस्ता रास्ता एक निकाला है, जिसमें कहा जा रहा है कि अब आप अपने आवेदन को ऑनलाइन करेंगे तो उसे प्राप्त करने के लिए आपको अंचल कार्यालय नहीं जाना पड़ेगा। यह कार्य अब पंचायत स्तर पर ही कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि पंचायती राज विभाग ने हालिया आदेश के तहत 15 अगस्त तक इससे संबंधित आरटीपीसीएस यानी कि राइट टू पब्लिक सर्विस लोक सेवा अधिकार काउंटर की सुविधा पंचायत स्तर पर ही प्रभावी हो जाएगी। पंचायत बार आरटीपीएस काउंटर खोलने के आदेश का अनुपालन करने की भी कार्रवाई अपने जिलों में कर दी जाएगी। इसको लेकर बेतिया के पंचायती राज पदाधिकारी मनीष कुमार यादव ने बताया कि पंचायती राज विभाग की ओर से ग्राम पंचायत स्तर पर इसको खोलने के आदेश का अनुपालन करते हुए 315 पंचायतों में से करीब 200 पंचायतों में इसके लिए कार्यपालक सहायकों की तैनाती कर दी गई है। लेकिन पंचायत चुनाव की जारी गतिविधियों की व्यवस्था के कारण यह सुविधा को और विस्तार देने में तकनीकी समस्याएं सामने आ रही है। जिला पंचायती राज पदाधिकारी ने यह भी कहा कि राज्य सरकार के लोक सेवाओं से जुड़ी सुविधाओं को और सुलभ और आसान बनाने के लिए यह एक बड़ा कदम उठाया गया है। सुविधायुक्त पंचायतों में 15 अगस्त के बाद से आरटीपीएस काउंटर सुबह 10 बजे से शाम के 5 बजे तक जनता को संबंधित सुविधाओं को उपलब्ध कराएंगे। इसका मूल उद्देश्य प्रत्येक ग्राम पंचायत स्तर पर राज्य सरकार की ओर से उचित साधन और बुनियादी सुविधा व सेवाओं को उपलब्धता सुनिश्चित करना है। इधर कलेक्ट्रेट के जानकार बताते हैं कि आरटीपीएस काउंटर स्थापित करने के लिए राज्य सरकार की ओर से प्रत्येक पंचायतों को फर्नीचर और अन्य साधनों की भी धनराशि जो है वो आवंटित कर दी गई है। इसी मामले को लेकर पूर्णिया के जिला पंचायती राज पदाधिकारी ने बताया कि जिला पंचायतों में कार्यालय सहायक नहीं है, वहां बगल के पंचायत के सहायक का इसकी ड्यूटी की जाएगी। पंचायतों के आरटीपीएस काउंटर से जाति, आय, आवासीय आदि प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे, जो हर जगह मान्य होगा। आपको बता दें कि सरकार ने इस फैसले से ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को काफ़ी लाभ मिलेगा तथा इसकी तरक्की में सहायक साबित होगा। पंचायतों में काउंटर न होने से लोगों को प्रखंड मुख्यालयों में जाना पड़ता है, वहां लंबी लंबी लाइन में लगना पड़ता है। ऐसे में लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता था। अब जब पंचायतों में आरटीपीएस सेंटर खोलने की बात कही गई है तो ऐसे में पंचायत के लोगों को इसका पूरा लाभ मिलेगा और उन्हें प्रखंड और अंचल में जाने से बच जाएंगे।
और लंबी लंबी लाइनों से भी उन्हें छुटकारा मिलेगा। तो ये थी आय, जाति और इनकम को लेकर जो प्रमाण पत्र अंचलों में बनाए जाते हैं, आम लोगों को इससे काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता था। इसको लेकर अब राज्य सरकार ने यानी कि बिहार सरकार ने पंचायतों पे ही उसका निपटारा करने को लेकर एक अध्यादेश जो है वो जारी कर दिया है। यह ग्रामीणों के लिए एक अच्छी खबर है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।